गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। देखो जो लास्ट टाइम आपका टॉपिक कवर हो गया था, कौन कौन से हो गए थे आपका चैप्टर सेकंड जो है चल रहा है, ठीक है। फर्स्ट आपका हो गया था प्री fertilization इवेंट, कंप्लीट हो गए थे प्री fertilization इवेंट, ठीक है, जिसके अंदर क्या होता है सारे के सारे यानी कि male gamete की formation पड़ी, फिर फीमेल गैमेट की formation पड़ी, ठीक है, फिर पॉलिनेशन, फिर fertilization हमने कर लिया, ठीक है। उसके बाद आपका अब लास्ट जो टॉपिक है वो है पोस्ट, Post fertilization इवेंट्स, ठीक है। तो आज का जो आपका टॉपिक है वो है Post fertilization इवेंट। तो अभी, अभी आपको मैं एक, अ, टेबल के थ्रू बताऊंगी कि fertilization से पहले आपने देखा था कि जो फ्लावर है, फ्लावर के ऊपर calyx, Corolla, style, stigma, androecium ये सब देखने को मिलते थे। लेकिन जब fertilization हो जाती है, fertilization के बाद वो क्या हो जाते हैं, सूख जाते हैं, गिर जाते हैं सूख सूख कर, ठीक है। उसके बाद Ovary, Ovary, अ, की जब आपने देखा था कि fertilization से पहले जो Ovary है, अब fertilization के बाद उसमें क्या हो जाएगी, Fruit की formation हो जाएगी, ठीक है। ऐसे ही जो Ovary की वॉल है अब वो क्या बन जाएगी, Pericarp, और Ovule जो है वो क्या बन जाएगा, Seed, ठीक है। जो Ovule है अब क्या बन जाता है, fertilization के बाद Seed बन जाएगा, मैच्योर हो, होकर Seed की formation कर देगा। और जो Ovule के बाहर जो क्या थी उसकी कवरिंग प्रेजेंट थी ना, टू आउटर कवरिंग जिसको Integuments बोलते हैं, उनमें से, अ, जो, अ, Integuments हैं वो Seed coats की formation करेंगे। जो Outer integument होगा वो किसकी formation करेगा, Testa, और इनर टैग्यू, अ, integument आपकी formation करेगा Tegmen की, ठीक है। Micropyle के अंदर कोई चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेंगे। उसके बाद जो Funicle है, ठीक है, जिससे कि अटैच होता था Ovule, अब वो क्या बन जाएगी, वो Seed की स्टॉक बन जाएगी। आपने देखा भी होगा कि जैसे कहीं जगह पे Seed लटके होते हैं तो वो किसकी फ-, formation कर देगी, अब यानी कि वो किसकी, अ, स्टॉक बन जाएगी, वो एक Seed की। Nucellus जो है, वैसे तो जो होता है Nucellus ख़त्म हो जाता है, आपको सबको पता ही होगा कि कहाँ पर प्रेजेंट होता है Nucellus. Nucellus जो होता है किसी किसी केसेस के अंदर जो है बचता है, अगर बचता है रिमेन्स तो उसको यानी वो किसकी formation करता है, Perisperm की, ठीक है। और Egg cell जो है आफ्टर fertilization क्या हो जाते हैं, Zygote की formation हो जाएगी। और जो Synergids और एंटीपोडल्स ये सब जो होते हैं वो डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं, ठीक है। तो अब आपके जो Post fertilization changes हैं उनके अंदर कौन कौन सी formation होती है, सबसे पहले जो आपको देखने को मिलेगा वो होता है Endosperm की formation, ठीक है। तो आप ये सोचोगे कि Endosperm, अ, की formation, ठीक है, तो आप सबसे पहले हम डबल fertilization का एक थोड़ा सा पार्ट जो है एक बार रिमाइंड कर लेते हैं। देखो यहाँ पर क्या था, डबल fertilization के अंदर ये जो था एग अपरेटस, यहाँ पर क्या था कि male gamete, मेल और फीमेल गैमेट का fusion हो गया था और Zygote की formation हो गई थी, ठीक है। Zygote की formation हुई थी जो कि क्या था, डिप्लॉइड, ठीक है। और उसके बाद जो नीचे थे आपके एंटीपोडल सेल्स, ठीक है, टुवर्ड्स the चार्लेजल एंड, ये क्या होंगे कि सारे डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। और बीच में आपका था पोलर न्यूक्लियाई, और उनमें से एक गैमेट इनके साथ फ्यूज़ होकर क्या बना रहा था, थ्री एन, ठीक है, Endosperm बनाया था।
ठीक है, जिसको triple fusion के बाद जो फॉर्म हुआ था आपका endosperm. तो आपको पता लग गया आपके पास अब क्या है, fertilization, डबल fertilization के बाद आपके पास क्या है, Zygote है और endosperm है, ठीक है। तो अगर आप इसी को देखते हो कंप्लीट तो आपको यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, कंप्लीट आपको endosperm और यहाँ पर क्या है, Zygote. बाकी सब जो Synergids हैं या फिर एंटीपोडल सेल्स हैं ये सब क्या हो चुके हैं, अब Disintegrate हो चुके हैं, ठीक है। तो अब जो आपके पास Zygote बचा है, Zygote के अंदर भी फर्दर डिवीज़न होगी, फर्दर formation होगी। उससे पहले ये जो Zygote है इसको यानी कि जैसे आपको खाना चाहिए होता है, आपको फूड चाहिए होता है, वैसे ही ये क्या करता है, यानी कि Zygote को भी फूड चाहिए फर्दर development के लिए, नरिशमेंट चाहिए, तो ये अपना नरिशमेंट जो ये endosperm है इससे ऑब्टेन करते हैं, ठीक है। तो इसीलिए सबसे पहले क्या होगा, Zygote इस स्टेज में क्या होगा, एक रेस्ट पीरियड पर होगा और endosperm की formation होगी, ताकि endosperm फॉर्म करे और क्या करे इसको, यानी कि endosperm जो है वो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करे किसको, Zygote को, ठीक है। तो अब आपका सबसे पहले endosperm के बारे में, endosperm की development कैसे हो रही है, क्या structure है, कितने types हैं, सब कुछ जो है वो हम क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले जो endosperm है, ठीक है, वो क्या होता है, endosperm से ही पता लग रहा है अब आपको, आपको पता लग गया है कि ये क्या है, food laden tissue है, जो क्या करता है, embryo को नरिशमेंट प्रोवाइड करने का काम कर रहे हैं, ठीक है। जो seed plants के अंदर जो embryo है, यानी कि Zygote से जो embryo की formation होगी, उस embryo को ये क्या करता है, फूड प्रोवाइड करता है, नरिशमेंट प्रोवाइड करता है। कौन करता है, endosperm करते हैं, ठीक है। फिर इन angiosperms जो endosperm है एक special tissue होता है, आपको मैंने बताया ये कैसे फॉर्म हुआ है, ठीक है, vegetative fertilization के बाद, triple fusion के बाद, और किस किस का फ्यूज़न हुआ था वहाँ पर, दो यानी कि एक male gamete थे और diploid secondary nucleus जो कि central cell था, उनका जब फ्यूज़न हुआ तो क्या फॉर्म हुआ, ट्रिपल एन endosperm जो है वो फॉर्म हुआ था, ठीक है। तो अब डिपेंड करता है कि यहाँ पर क्या है, depending upon the mode of its formation, जो angiospermic endosperm है वो तीन types के होते हैं, ठीक है। उसके formation के अकॉर्डिंग जो endosperm है वो तीन टाइप के होते हैं। कितने टाइप के होते हैं, थ्री types के होंगे। तो फर्स्ट जो होता है वो Nuclear endosperm होता है, ठीक है। फर्स्ट जो होगा आपका वो Nuclear endosperm होगा। इसके अंदर क्या होता है, देखो अब आपका ये क्या है, थ्री एन, ठीक है, endosperm. इसके अंदर मिटोटिक डिवीज़न होगी, ठीक है, मिटोटिक डिवीज़न होगी और ये क्या करेगा, बहुत सारे सेल्स को प्रोड्यूस करेगा। लेकिन एक चीज़ इसके अंदर आप हमेशा याद रखोगे कि इसके अंदर क्या हो रहा है कि इसके अंदर जो है सेल वॉल डिवाइड नहीं हो रही, साइटोप्लाज्म डिवाइड नहीं हो रहा, सिर्फ और सिर्फ nucleus डिवाइड हो रहे हैं, ठीक है। तो जो ये endosperm है आपका, जब ये मिटोटिकली डिवाइड कर रहा है तो इसके अंदर कैरियोकाइनेसिस होगा, जिसको आप क्या बोलते हो कि जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपने वैसे जब मिटोटिक डिवीज़न होती है तो उसके अंदर क्या होता है, एक सेल है, सबसे पहले उसका nucleus डिवाइड होगा, ठीक है, nucleus डिवाइड होने के बाद उसके सेल्स डिवाइड होते हैं, ठीक है। जब nucleus डिवाइड होते हैं इस स्टेज को हम कार्यो कैरियोकाइनेसिस बोलते हैं, ठीक है। और जब यहाँ पर ये अलग अलग साइटोप्लाज्म डिवाइड होकर टू सेल्स की formation कर देते हैं, उस स्टेज को हम साइटोकाइनेसिस कहते हैं, ठीक है। लेकिन जब आपकी इस endosperm के अंदर सिर्फ और सिर्फ कहाँ तक देखने को मिलेगा, इसके अंदर सिर्फ कैरियोकाइनेसिस होगी, जिसके अंदर क्या होगा कि जो ये endosperm है इसके अंदर क्या होगा, जब मिटोटिक डिवीज़न होगी सिर्फ और सिर्फ इसकी nucleus डिवाइड होंगी, साइटोप्लाज्म डिवाइड नहीं होगा। तो इसके अंदर एक ही सेल के अंदर, एक ही साइटोप्लाज्म के अंदर बहुत सारी न्यूक्लियाई जो हैं वो फॉर्म हो जाएंगी। ऐसे ही बहुत सारी मिटोटिक डिवीज़न होकर क्या हो जाएंगी, बहुत सारी फ्रीली जो है nucleus फॉर्म हो जाएंगे, किसके अंदर, एक ही साइटोप्लाज्म के अंदर, ठीक है। तो एक ही साइटोप्लाज्म के अंदर क्या हो रहे हैं, बहुत सारे जो nucleus हैं वो फॉर्म हो रहे हैं फ्रीली nucleus, ठीक है। तो यही जो स्टेज होती है इसी को हमने बोला है Nuclear endosperm, ठीक है। जो primary endosperm nucleus है वो डिवाइड करेंगे रैपिडली, जिसके अंदर क्या होगी, वॉल की formation नहीं होगी और लार्ज नंबर में free nuclei जो है वो आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद आपको एक एग्जाम्पल देना है, तो एग्जाम्पल आप क्या बताओगे, coconut. आपने coconut देखा है, तो coconut जब उसके अंदर क्या होता है, मिल्की आपने देखा होगा जो आप पीते हो, जिसको मिल्क, coconut मिल्क बोलते हैं, जो उनके सेंटर में प्रेजेंट होते हैं, जो लिक्विड प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो उस स्टेज में जब वो जो उनके coconut के अंदर जो लिक्विड प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, वो क्या प्रेजेंट होता है यहाँ पर, free nuclear होता है वो, ठीक है। उसके अंदर क्या होंगे, free nuclear endosperm होते हैं। जो आप वो coconut का मिल्क पीते हो वो बेसिकली होता क्या है, फ्री यानी कि Nuclear endosperm होता है, ठीक है। और जो बाहर का आप जो बाहर की जो coconut की बाहर की शेल होती है, आउटर कवरिंग होती है, जो outer part होता है जिसको आप गिरी बोलते हो, ठीक है, coconut की गिरी, तो वो क्या होता है, उसके अंदर क्या है, Cellular formation हो जाती है, वो multicellular endosperm होता है, ठीक है। तो अभी मैं आपको बताऊंगी कि multicellular endosperm का मतलब क्या है, लेकिन आपको ये पता लग गया कि जो Nuclear endosperm है वो आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, जो coconut का वाटर होता है, मिल्क होता है जो उसके अंदर प्रेजेंट होता है, coconut मिल्क प्रेजेंट होता है उनके सेंटर में, तो वो free nuclear endosperm होता है, ठीक है। उसके बाद जब Cellular endosperm में क्या होगा, जो ये free nucleus थे, ठीक है, इतनी सारी जो सेल के अंदर free nucleus तैर रहे होते हैं एक ही साइटोप्लाज्म में, तो उनमें सेल वॉल की formation हो जाती है, ठीक है, साइटोकाइनेसिस हो जाएगा, यानी कि सेल वॉल की formation हो जाएगी, उसी को ही Cellular endosperm कहा जाता है। ये स्टेज आप कब देखोगे, जब coconut की आप जो गिरी खाते हो जो बहुत हार्ड हो जाती है, जो क्या होती है, सॉलिड हो जाती है, ठीक है, तो वो जो है आपका Cellular endosperm का एग्जाम्पल है। और ये जो Cellular endosperm है वो क्या है, आपको धतूरा के अंदर भी देखने को मिलता है, ठीक है। तो जो Cellular endosperm है इसके अंदर क्या होगा कि जो एवरी primary endosperm के अंदर जो न्यू डिवीज़न होगी बाय साइटोकाइनेसिस, और ये क्या कर देंगे, जब इनके अंदर सेल वॉल की formation हो जाती है उसी को ही Cellular endosperm कहा जाता है। एग्जाम्पल के लिए आप धतूरा भी बता सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है आपका Helobial endosperm, ठीक है। Helobial endosperm के अंदर आपको दोनों देखने को मिलेंगे, आपको Nuclear endosperm यानी कि इसके अंदर आपको कुछ फ्रीली nucleus देखने को मिलेंगी और आपको इसके अंदर क्या होगी, सेल वॉल की formation भी जो है देखने को मिलेगी endosperm के अंदर। तो यहाँ पर क्या अगर free nuclei आपको देखने को मिल रही है तो वो आपको Nuclear endosperm के अंदर देखने को मिलेगी। अगर आपको दोनों देखने को मिल रहे हैं जिसमें फ्रीली nuclei भी है और सेल वॉल की formation भी है, तो उसी को ही Helobial endosperm कहा जाता है, ठीक है। अब ये जो endosperm होते हैं वो क्या कर देते हैं, वैसे तो सारे के सारे Nucellus को वो क्रश कर देते हैं, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट आपका क्या है कि कभी-कभी जो endosperm होते हैं, endosperm को भी क्या करते हैं, जो embryo होते हैं वो उस endosperm को खाकर नरिशमेंट ऑब्टेन करते हैं। पर किसी किसी केस में ऐसा होता है कि जो endosperm है वो अभी भी बच जाता है, थोड़ा बहुत सीड की development होने के बाद भी endosperm जो है वो बच जाता है, ठीक है। तो वो किस उस स्टेज को हम बोलते हैं एल्ब्यूमिनस, ठीक है। Endosperm जो है वो सारा embryo नहीं खाते, कुछ बच जाता है उन केसेस में, तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं एंडोस्पर्मिक और एल्ब्यूमिनस। और वो किस में देखने को मिलेगा आपको, कैस्टर और सीरियल्स के अंदर। नेक्स्ट है आपका, और जिस केसेस में Endosperm पूरा एब्जॉर्व कर लेते हैं, जो embryo ग्रोइंग embryo होते हैं वो पूरी तरह से उस endosperm को खाकर पूरी तरह से ग्रो कर लेते हैं, ठीक है, और अपने फूड को वो रिजर्व करके रखते हैं अपने कोटिलिडोन्स के अंदर, ठीक है। वो भी आगे आपको बताऊंगी कैसे। तो सिर्फ आपको ये याद रखना है जो कि पूरी तरह से एब्जॉर्व कर लेते हैं embryo, उनको बोला जाता है नॉन एंडोस्पर्मिक और एक्स एल्ब्यूमिनस, ठीक है, उसको नॉन एंडोस्पर्मिक और एक्स एल्ब्यूमिनस सीड जो है वो कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद है आपका ये कंप्लीट हो गया कि endosperm क्या होते हैं, कितने types के होते हैं, नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं जो ग्रोइंग embryo होता है। अगर जो है वो जो डेवलपिंग embryo है वो सारे के सारे endosperm को खा लेता है तो उसको हम एल्ब्यूमिनस बोलते हैं, ठीक है। यानी कि जब वो पूरे के पूरे उसको एब्जॉर्व कर लेता है तो उसे हम सॉरी नॉन एल्ब्यूमिनस बोलेंगे, ठीक है। जब क्या करते हैं जो ग्रोइंग embryo होते हैं वो endosperm को कम्प्लीटली एब्जॉर्व कर लेता है, कुछ भी पोर्शन नहीं बचता उस केस में, तो उसे हम बोलते हैं एक्स एल्ब्यूमिनस। और अगर थोड़ा बहुत endosperm बच जाता है, ठीक है, जो ग्रोइंग embryo है वो थोड़ा बहुत endosperm छोड़ देते हैं, तो उस केस को हम बोलते हैं एल्ब्यूमिनस, ठीक है। उसके बाद है आपका नेक्स्ट embryo, ठीक है। आपका पता लग गया आपकी endosperm की अब हो गई है development, अब नरिशमेंट प्रोवाइड कर करना है उन्हें, ले लिया उन्होंने, ठीक है, मतलब embryo ने, डेवलपिंग embryo ने नरिशमेंट ऑब्टेन कर लिया। वो ऑब्टेन भी कैसे कर रहे हैं, ठीक है, उसके लिए भी अब ये embryo, अब embryo की formation होगी, ठीक है, तो endosperm की formation हो गई है। अब नेक्स्ट है आपका embryo की formation. इसके अंदर आप structure, types, development जो है वो सब कुछ पढ़ोगे। तो इसके अंदर क्या होता है, हमने पढ़ा था कि सबसे पहले जो Zygote है after a period of rest develops into a embryo. हम मैंने आपको बताया था कि Zygote जो है वो एक रेस्ट पीरियड पर चला जाता है जब तक endosperm की development होती है, ताकि वो नरिशमेंट ऑब्टेन कर सके। जब endosperm की formation हो जाती है, उसको नरिशमेंट मिल जाता है, फिर जो Zygote है वो क्या होता है, उसकी फॉर्म फर्दर development होगी, उसके अंदर डिवीज़न होगी और embryo की formation होती है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या है कि जब एक पीरियड के बाद, एक रेस्ट के पीरियड के बाद जब Zygote की formation एक embryo में हो रही है, ठीक है, तो यही जो प्रोसेस है जिससे कि यानी कि Zygote से embryo बन रहा है, मैच्योर embryo बन रहा है, उसी प्रोसेस को ही यहाँ पर एम्ब्रियोजेनेसिस कहा जाता है, ठीक है। अभी Zygote जो है वो रेस्ट पीरियड पर चला गया था जब endosperm की formation हो रही थी। अब endosperm की formation हो चुकी है तो अब Zygote क्या करेगा, फर्दर development होगी, ठीक है, और क्या करेगा, मैच्योर embryo की formation करेगा, जिसे हम क्या बोलते हैं, एम्ब्रियोजेनेसिस। फिर अब एम्ब्रियोजेनेसिस जो है वो डाइकोट्स में कैसे होती है और एम्ब्रियोजेनेसिस जो है वो मोनोकोट में कैसे होती हैं। ठीक है, ये आपको मैं बेसिक जो थियोरेटिकल है वो मैं बाद में बताऊंगी, पहले आपको मैं थोड़ा डायग्राम से समझा दूँ। ठीक है, देखो सबसे पहले क्या होता है, आपने देखा था कि अगर आपने एम्ब्रियो सेक के structure के बारे में पढ़ा, जब आपके पास क्या बचा, सिर्फ endosperm बचा और लास्ट में क्या था, Zygote. आपने endosperm के बारे में पढ़ लिया कि कैसे कैसे जो endosperm के types होते हैं और endosperm क्या करते हैं, जो ये Zygote इससे फर्दर जो embryo की development होगी उसको नरिशमेंट यानी फूड प्रोवाइड करने का काम करते हैं। ठीक है, तो अब ये जो आपका Zygote है, ठीक है, Zygote की जो formation हुई थी आपका टू एन Zygote, ठीक है, अब इसके अंदर क्या होगा, फर्दर जो है मिटोटिकली डिवीज़न होगी। ये जो Zygote है आपका, ठीक है, टू एन है ये Zygote, ठीक है, टू एन यानी diploid Zygote है, ये डिवाइड करेगा कैसे, by transverse wall into two unequal cells. जब इसके अंदर डिवीज़न होगी ट्रांसवर्सली जो है ये डिवाइड करेगा और डिवाइड होने के बाद ये टू सेल formation करेगा। ठीक है, टू सेल formation होगी। एक यहाँ पर क्या होगा, लार्जर बेसल सेल होगा, लार्जर बेसल सेल फॉर्म करेगा जो कहाँ पर होगा, Micropyle एंड की तरफ। ठीक है, और एक जो होगा यहाँ पर चैलेजल एंड की तरफ टर्मिनल सेल की formation हो जाएगी। जब ये Zygote मिटोटिकली डिवाइड करा तो बेसिकली टू सेल जो है वहाँ फॉर्म हो गए। ठीक है, एक सेल कहाँ पर फॉर्म हुआ, Micropyle एंड की तरफ, जिसे क्या नाम दिया गया, बेसल सेल। ठीक है, और एक जो है वो चालाजल एंड की साइड। अगर आप इसको नीचे से देखते हो यहाँ पर ये होगी आपकी, ये आपका जो है Micropyle एंड है। ठीक है, और यहाँ पर आपका Zygote है। जब इसके अंदर डिवीज़न हुई तो ये फॉर्म क्या करते हैं, यहाँ पर नीचे जो होगा बेसल सेल होगा और ऊपर जो होता है यहाँ पर आपका टर्मिनल सेल होगा, जिसे फर्दर embryo सेल बोलते हैं। ठीक है, और embryo की formation होगी इस टर्मिनल सेल से आपकी। तो आपको समझ आ गया कि ये Zygote है और Zygote के अंदर फर्दर डिवीज़न हुई है और डिवीज़न होकर उसने दो सेल की formation कर दी। फर्स्ट सेल जो है यहाँ पर लार्जर, जिसका नाम क्या है, बेसल सेल, और जो नीचे वाला सेल है जो टूवर्ड्स चैलेजल एंड है उसको उसको हम बोलते हैं टर्मिनल सेल और embryo सेल। इसमें फर्दर development होगी और यही वाला सेल जो है आपकी आगे जाके embryo की formation करेगा। ठीक है, तो अब देखो यहाँ पर क्या है कि फर्दर अब क्या हो रहा है, इसके अंदर दोबारा से क्या होगी, मिटोटिकली डिवाइड करेंगे और ये जो बेसल सेल हैं, ठीक है, इसके अंदर फर्दर डिवीज़न होगी और ये क्या करेंगे, six to eight suspensor cell की formation करेंगे। ये जो है आपको दिख रहे हैं यहाँ पर क्या है, सस्पेंसर सेल, यहाँ पर क्या इस लार्जर बेसल सेल के अंदर फर्दर डिवीज़न हुई और इसने क्या किया, सिक्स टू एट जो है वो क्या कर दिया, मिटोटिकली डिवाइड हो होकर इन्होंने क्या फॉर्म कर दिया, six to eight suspensor cell. ठीक है, ये जो आपको देखने को मिल रहा है ये क्या है, सस्पेंसर सेल। ठीक है, इनका जो ऊपर वाला है एक सेल जो है, जो कहाँ पर है, Micropyle एंड की तरफ, ये जो सेल है इसके अंदर फर्दर ग्रोथ होती है। ठीक है, ग्रो होगा, स्वोल कर जाएगा, मतलब फूल जाएगा और फूल के ये किसकी तरह काम करता है, होस्टेरियन की तरह काम करता है। ठीक है, जो आसपास से अपने न्यूट्रिएंट्स को इकट्ठा करता है, वाटर को, न्यूट्रिएंट्स को।
तो और ये जो आपका इसी सस्पेंसर का ये लास्ट वाला सेल है जो किसके साथ अटैच है, इस embryo यानी कि इस टर्मिनल सेल के साथ जो अटैच है, वो क्या करता है, ये हाइपोफाइसिस की formation करता है, ठीक है। हाइपो ये ग्रो करके हाइपोफाइसिस की formation करेगा, ठीक है। दोबारा बताती हूँ एक बार आपको कि ये Zygote है, इसके अंदर डिवीजन हुई, टू सेल formation हुई, एक सेल जो है वो क्या होगा लार्जर, जिसका नाम क्या दिया गया बेसल सेल। दूसरा यहाँ पर टर्मिनल सेल है जिसका नाम क्या दिया गया embryo सेल। फिर इस बेसल सेल के अंदर फर्दर डिवीजन हुई और उसने six to eight suspensor cell की formation करी, ठीक है। उस सस्पेंसर सेल का जो ऊपर वाला सेल है जो टूवर्ड्स Micropyle एंड है, उसके अंदर कुछ ग्रोथ होगी, वो स्वोल करेगा और वो किसकी तरह काम करेगा, होस्टेरियन सेल की तरह काम करेगा। और इसी सस्पेंसर सेल का जो नीचे वाला सेल है जो किसके साथ अटैच है, embryo या टर्मिनल सेल के साथ अटैच है, वो किसकी तरह काम करेगा, वो हाइपोफाइसिस सेल बनेगा आगे जाके, ठीक है, जो हमें आगे जाके रेडिकल देंगे और रूट टिप की formation करेगा। ये जो लास्ट सेल है ये आगे जाके क्या करेगा, रेडिकल और रूट टिप की formation जो है वो करेगा, ठीक है। समझ आ गया इतना। और इसी स्टेज को आप क्या बोलते हो, प्रो embryo. प्रो embryo क्यों बोलते हो इस स्टेज को, कैसे बोल रहे हो प्रो embryo भी? देखो जो आपका ये यहाँ पर क्या है कि आपका जब ये टर्मिनल सेल है इसके अंदर फर्दर जो होती है दो वेजिटेटिव डिवीज़न, सॉरी दो वर्टिकल डिवीज़न होंगी, ठीक है, और एक ट्रांसवर्स डिवीज़न होगी, ठीक है। तो उसके बाद ये प्रोड्यूस करेगा। अभी मैं आपको बताती हूँ कैसे होगा। देखो यहाँ पर कि ये जो आप नीचे वाले टर्मिनल सेल की, अभी आप सिर्फ और सिर्फ इतने सेल की बात करो, ठीक है, आपने इतना का तो पढ़ लिया आपने कि ये सेल है, इसके अंदर डिवीज़न हुई और इसने six to eight suspensor cell की formation कर दी। ऊपर वाला होस्टीरियन की तरह काम कर रहा है और नीचे वाला किसकी तरह काम कर रहा है, हाइपोफाइसिस की तरह। अब हम नीचे वाले यानी कि टर्मिनल सेल की बात कर रहे हैं, ठीक है, embryo सेल की बात कर रहे हैं, इसके अंदर कैसे जो है डिवीज़न हो रही है। तो जो ये embryo सेल है इसके अंदर कैसे डिवीज़न होगी मैं बताती हूँ अभी आपको। देखो जो ये embryo सेल है, ठीक है, इनके अंदर क्या होता है, फर्दर डिवीज़न होगी इसके टर्मिनल सेल के अंदर। तो ये क्या कर देंगे, इनके अंदर टू वर्टिकल डिवीज़न होगी सबसे पहले, ठीक है, दो वर्टिकल डिवीज़न होगी, यानी कि एक से वर्टिकल से एक क्या होगा, दो सेल प्रोड्यूस हो गए, इधर से एक से दो सेल प्रोड्यूस हो गए, वर्टिकल डिवीज़न ऐसे होती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होंगे, प्रोड्यूस हो गए ऐसे चार सेल, ठीक है, वर्टिकल डिवीज़न हुई, दो वर्टिकल डिवीज़न, एक वर्टिकल डिवीज़न से दो सेल प्रोड्यूस हुए, दूसरे वर्टिकल डिवीज़न से फिर दो, तो टोटल कितने हो गए, चार, ठीक है। तो इन्होंने इसको क्वाड्रेंट स्टेज, वर्टिकल डिवीज़न हुई यहाँ पर और क्या बन गया ये क्वाड्रेंट स्टेज। फिर उसके बाद इसके अंदर फर्दर जो है एक ट्रांसवर्स डिवीज़न होगी। ट्रांसवर्स के अंदर क्या होता है, आपने पढ़ा है जैसे पैरामीशियम के अंदर उनकी जो बॉडी है वो यानी कि सुपरफिशियली और लेटरली डिवाइड कर जाती है, जैसे कि एक पैरामीशियम ये एग्जांपल ले लो, फिर यहाँ पर के डिवाइड कर जाते हैं और ये दो सेल्स की formation कर देते हैं, ठीक है। तो फिर फर्दर इनके अंदर एक ट्रांसवर्स डिवीज़न होगी, इसके अंदर एक ट्रांसवर्स डिवीज़न होगी। तो डिवीज़न होने से अब इस एक के अंदर जो है ये दो प्रोड्यूस हो गए, फिर दूसरे वाले के अंदर ऐसे करके दो प्रोड्यूस हो गए, और फिर फिर ये हो गए आपके, देखो कितने थे यहाँ पर, चार थे ना आपके, तो यहाँ पर चार सेल थे। अब इनके अंदर क्या हुई, जब इनके अंदर ट्रांसवर्स डिवीजन हुई तो कितने प्रोड्यूस हो गए, one two three four five six seven eight, ठीक है, एट सेल प्रोड्यूस हो गए। समझ आ गया कि जब यहाँ पर क्या थी, वर्टिकल डिवीजन हुई, चार सेल formation हुई, क्वाड्रेंट स्टेज का आ गया। फिर एक ट्रांसवर्स डिवीजन हुई जिससे उन्होंने ऑक्टेट formation करी, यानी कि एट सेल की formation हुई, ऑक्टेट की formation करी, ठीक है। फिर जब इनके अंदर फर्दर डिवीज़न होगी, ठीक है, जब आपको फर्दर डिवीज़न देखने को मिलेगी, इसके अंदर और भी फर्दर डिवीज़न होगी, तो ये क्या कर लेंगे, बाहर जो है एक लेयर फॉर्म कर लेंगे जिसका नाम है डर्मेटोडर्म, ठीक है, जो क्या फॉर्म करेंगे, डर्मेटोडर्म फॉर्म करेंगे, या फिर जिसको आप क्या बोलते हो, प्रोटोडर्म। ये बाहर जो है लेयर फॉर्म कर लेंगे सेल्स की, जिसको क्या बोला जाता है, डर्मेटोडर्म या प्रोटोडर्म, ठीक है, वो बोला जाएगा। और जो इनर सेल है वो उनके अंदर भी फर्दर डिवीज़न होकर वो किसकी formation कर देंगे, यहाँ पर जो इनर सेल मास होगा वो फर्दर जो उनके अंदर डिवीज़न हो जाएगी और वो किसकी formation कर देंगे यहाँ पर, प्रोकैम्बियम की, ठीक है। और फिर प्रोकैम्बियम जो है वो आपका फर्दर बन जाएगा यहाँ पर वेस्कुलर स्टैंड, ठीक है। और यहाँ पर ही ग्राउंड मेरिस्टेम की भी formation होगी जो कि पिथ बनेंगे आगे जाकर, ये सब जो आपको देखने को मिलेंगे। मैं दोबारा बताती हूँ, जो टर्मिनल सेल है उसके अंदर डिवीज़न हुई, सबसे पहले टू वर्टिकल डिवीज़न होती है जिससे कि चार सेल formation हो गई जिसको क्वाड्रेंट स्टेज कहा गया। फिर फर्दर एक ट्रांसवर्स डिवीज़न हुई, जब एक ट्रांसवर्स डिवीज़न हुई तो एट सेल formation हो गई जिसको ऑक्टेट स्टेज कहा गया, ठीक है। फिर इसके अंदर फर्दर डिवीज़न हुई और यहाँ पर क्या बाहर लेयर फॉर्म कर लेंगे ये, जिसको क्या कहा गया, डर्मेटोडर्म या प्रोटोडर्म कहा गया। और अंदर वाले जो सेल्स हैं उनके अंदर फर्दर development होगी और वो क्या बनाएंगे, प्रोकैम्बियम की formation करेंगे, और यानी कि और क्या क्या फॉर्म करेंगे, प्रोकैम्बियम से वेस्कुलर स्टैंड बन जाएंगे और ग्राउंड मेरिस्टेम से कोर्टेक्स और पिथ की formation होती है, ठीक है। तो फर्दर डेवलप होकर वो क्या बन जाएंगे, कोर्टेक्स एंड पिथ बन जाएंगे। फिर उसके बाद नेक्स्ट है आपका कि ये जो नीचे वाला एंड है इसको हम बोलते हैं इपीबेसल, ठीक है, और ये वाला होता है हमारा हाइपोबेसल। जो इपीबेसल है इसके अंदर फर्दर डिवीज़न हुई और ये इपीबेसल सेल जो है वो हार्ट शेप के हो गए, ठीक है, यानी कि आपका हार्ट शेप embryo फॉर्म हो गया। यहाँ पर आपका ग्लोबुलर स्टेज embryo फॉर्म हुआ था, यहाँ पर आपका हार्ट शेप embryo की formation हो गई। फिर फर्दर इसके अंदर डिवीज़न होगी, फर्दर development होगी, तो आपका जो है मैच्योर embryo फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। तो मैच्योर embryo आपको कैसे देखने को मिलेगा कि आपका यहाँ पर सस्पेंसर सेल है, ठीक है, और उसके बाद नीचे जो होगा आपका ऐसे यहाँ पर आपका सस्पेंसर सेल है, ठीक है। फिर उसके बाद ऐसे जो है आपका मैच्योर जो है embryo फॉर्म हो जाएगा। और यहाँ पर ये मैच्योर embryo है, इसके जो है कोटिलिडोन फॉर्म हो गई, और ये कोटिलिडोन किसने फॉर्म करे हैं, ये ईपी बेसल सेल ने, ठीक है। तो कोटिलिडोन फॉर्म हो गए यहाँ पर। उसके बाद ये बीच में जो है इनकी एम्ब्रियोनिक एक्सिस होती है, ठीक है। एम्ब्रियोनिक एक्सिस, एम्ब्रियोनिक एक्सिस के, एम्ब्रियोनिक एक्सिस से दोनों कोटिलिडन अटैच होते हैं और इसके ऊपर वाले पोर्शन को हम बोलते हैं इपी कोटाइल और नीचे वाले को बोलते हैं हम हाइपोकोटाइल, ठीक है। जो कि फर्दर क्या होता है, ये जो हाइपोकोटाइल है ये रूट की formation करेंगे, एपिकोटाइल ये शूट की formation करेंगे, प्लूमल बोलते हैं जिसको, ठीक है। ये सब जो है फॉर्म हो जाएंगे आपके। देखो यहाँ पर ये क्या है, कोटिलिडोन फॉर्म हो गए, ठीक है। ये क्या आपका प्लूमल, और यहाँ पर ये यानी कि ये नीचे वाला जो आपका क्या होगा, यहाँ पर अगर इसको आप उल्टा करके देखते हो, हैंग, अगर इसको उल्टा करके देखते हो मतलब ऐसे ये आपको ये उल्टी structure जो है Ncert में दी हुई है, पर ये एग्जैक्टली होती कैसे है, ऐसे है, ठीक है। ये ऐसे हैंग कर रहा होता है सस्पेंसर जो है उसको, और यहाँ पर आपका क्या होगा, ये formation होगी, ठीक है, आपकी ऐसे formation होगी, ठीक है। और ये जो होगा आपका, ये होता है रेडिकल और ये होता है प्लूमल, ठीक है। ये आपका रेडिकल होगा ये एंड, और ये प्लूमल होगा। इस प्लूमल से फर्दर शूट की formation होगी और इससे क्या होता है, रूट की formation होगी, ठीक है। और इसी रेडिकल के ऊपर रूट टिप होती है। अब समझ आ गया होगा आपको, ये आपका ये जो ये जो डायरेक्शन में दिया हुआ है ना आपका, ये अपोजिट डायरेक्शन में दिया हुआ है, पर एग्जैक्टली होता कैसे है, वो ऐसे होते हैं, ठीक है। आ गया समझ आपको कि कैसे जो है हाइपोकोटिल और इपिकोटिल क्या होगा, और ये सब जो है आपकी कंप्लीट formation हो जाती है embryo की। अब आपको इतना समझ आ गया होगा तो बेसिकली उसके अंदर भी आपको समझ आ ही जाएगा। देखो यहाँ पर भी इस डायग्राम के अकॉर्डिंग भी Zygote है, फिर इसके अंदर टू सेल formation होगी, टर्मिनल सेल, बेसल सेल, ये आपका अपोजिट करके है, ठीक है। मतलब ये राइट दिया हुआ है, बुक्स में अपोजिट करके दिया हुआ है, ठीक है। तो ये नीचे की साइड से दिया हुआ है टर्मिनल सेल, फिर फर्दर इनकी formation होगी और लास्ट में आपको ये देखने को मिल ही जाएगा, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट आपका कि आप एक एक चीज़ जो मैंने आपको बताई है वैसे वैसे आप राइट भी करोगे आप। तो यहाँ पर क्या है, सबसे पहले Zygote इलोंगेट करेगा और डिवाइड करेगा ट्रांसवर्सली, जिससे कि दो अनइक्वल सेल फॉर्म हो जाएंगे, जिसमें एक लार्ज बेसल सेल होगा और दूसरा जो जिसको आप क्या बोलते हो, सस्पेंसर सेल बोलते हो। और जो दूसरे वाला है जो एंटीपोडल एंड की तरफ है, चालेजल एंड की तरफ है, उसे हम क्या बोलते हैं, टर्मिनल सेल और embryo सेल्स बोलेंगे। फिर फर्दर जो सस्पेंसर सेल है वो डिवाइड करेगा, ठीक है, ट्रांसवर्सली, और फिर वो क्या प्रोड्यूस कर देगा, फिलामेंटस सस्पेंसर, जो कि छः से टेन, सिक्स टू टेन सेल से मिलके बना होता है, ठीक है। उसके बाद जो आपका सस्पेंसर है वो क्या करता है, सस्पेंसर, जो सस्पेंसर सेल है उसका काम ही क्या होता है। अब ये जो सस्पेंसर सेल है, ठीक है, ये बेसल पे आपका जो सस्पेंसर सेल लगा होता है, ये क्या करता है, जो अभी आपका endosperm प्रेजेंट होता है और ये आपका embryo, ये उसको पुश करता है endosperm तक, यानी कि एंडो endosperm को खाने के लिए नरिशमेंट प्रोवाइड करता है ना, तो ये embryo को पुश करता है endosperm तक कि वो ईजिली अपना नरिशमेंट ऑब्टेन कर सके, ठीक है। अगर यहाँ पर endosperm हो और यहाँ पर आपका यहाँ पर embryo हो, तो ये नरिशमेंट कैसे ऑब्टेन करेगा, अपना खाना कैसे प्रोवाइड करेगा। तो ये जो सस्पेंशन है ये इसको क्या करने का, embryo को पुश करने का काम करता है endosperm के अंदर, ठीक है। फिर उसके बाद जो फर्स्ट सेल है In the suspensor toward the micropylar end जो स्वोलन हो जाएगा, किसकी तरह काम करेगा, होस्टोरियन की तरह, ठीक है। और इसकी जो ग्रोथ होती है वही ट्रांसफ़र करने का करती है सेल्स को काम। और उसके बाद जो उसका लास्ट सेल है वो किसको हम क्या बोलते हैं, हाइपोफाइसिस बोलते हैं, जो फर्दर किसकी formation करेगी, रेडिकल और रूट कैप की formation करेगी, ठीक है। फिर उसके बाद जो इपीबेसल सेल है, मैंने आपको बताया कि जो यहाँ पर के सस्पेंसर सेल हैं, ठीक है, और यहाँ पर ये जितने भी थे यहाँ पर नीचे जो है इपीबेसल सेल, इनके अंदर फर्दर development होगी और ये किसकी formation करेंगे, कोटिलिडोन की और प्लूमल की formation कर देंगे। टू कोटिलिडोन और वन प्लूमल जो है वो फॉर्म कर देंगे। फिर यहाँ पर जो है एक कोटिलिडोन जो है वो मोनोकोट के केसेस में देखने को मिलेगा आपको, और टू कोटिलिडोन जो है वो आपको डाइकोट के केस में देखने को मिलेगा। जो हाइपोबेसल सेल हैं, ठीक है, जो प्रोड्यूस होंगे हाइपोकोटिल एक्सेप्टेड स्टेप। उसके बाद यहाँ पर क्या है, सबसे पहले जो embryo की development है वो कौन सी हुई है, ग्लोबुलर होती है, ठीक है। फिर उसके बाद फर्दर development होगी जिसको हम प्रो embryo बोलते हैं। फिर जब जो है embryo जो है उसके अंदर फर्दर development होगी, रेडिकल, प्लूमल, कोटिलिडोन्स, ये सब आपको देखने को मिलेंगे। मैंने बताया था ना कि ये जो है, ये देखो मैच्योर जो है आपको ये embryo की formation होती है, तो ये क्या है, कोटिलिडोन्स होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये क्या है, प्लूमल, और ये क्या है, रेडिकल, ठीक है। हम ऊपर से ले रहे हैं ये सस्पेंसर, इसको ऐसे, ठीक है। यहाँ पर अगर हमने सस्पेंस लगाए हैं तो ये क्या है, रेडिकल है, जिससे कि आपकी रूट टिप की formation होगी। ये क्या है, प्लूमल है यहाँ पर, ठीक है। और जो ये बीच में ये क्या आपके एम्ब्रियोनिक एक्सिस जिस पे कोटिलिडोन अटैच है, इससे जो यहाँ पर क्या होगा, जहाँ पर ये रूट है उसको हम बोलते हैं हाइपोकोटिल, और ये क्या होता है, इपीकोटिल, एपिकोटिल, ठीक है, जहाँ पर प्लूमल होगा, ठीक है। ये हाइपोकोटिल जो होता है ना वो फर्दर डेवलप होकर क्या करते हैं, रूट की formation करेंगे, और ये जो प्लूमल है क्या करते हैं, शूट की formation करते हैं, ठीक है। तो आपको यही सब जो है यहाँ पर दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पर के two cotyledon differentiate from the site, अब फेंट फेंट जो प्लूमल है वो सेंटर में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद जो हार्ट है वो embryo शेप, हार्ट embryo के बाद जो हार्ट शेप बनता है, फिर उसके बाद वो पूरी तरह से formation जो हो जाती है उसकी, ठीक है, कंप्लीट जो है embryo की formation जो है वो आपको फिर देखने को मिलेगी। ये आपका जो है कंप्लीट हो गया। फिर नेक्स्ट है आपका, आपको कंप्लीट जो है डायकोट के अंदर embryo की formation कैसे होती है वो मैंने करवा दी है, ठीक है। अब structure में अगर structure में भी आप दो तीन लाइनें बताओगे कि कैसे structure होती है। देखो यहाँ पर क्या एक ये embryo की मैच्योर structure कैसी होती है, इसके अंदर टू कोटिलिडोन्स होते हैं, ठीक है। एक एम्ब्रियोनल एक्सिस होती है, और जो एम्ब्रियोनल एक्सिस होती है एम्ब्रियोनल एक्सिस के अबव लेवल पर, यानी कि बीच में जो अबव लेवल है, अबव ऊपर वाला लेवल, ठीक है, ये ऊपर वाला लेवल इसको मानेंगे हम। अगर हम ये सस्पेंसर ले रहे हैं ना, तो ये वाला ऊपर वाला लेवल, इस ये जो होगा इपीकोटिल है, ये क्या है हमारा हाइपोकोटिल, ठीक है। तो अगर हम इनके अकॉर्डिंग, इनके इन्होंने जो जैसे दिया हुआ है हम उनके अकॉर्डिंग अगर बात करें तो आपके सस्पेंसर सेल ऐसे होंगे, ठीक है, टुवर्ड्स द Micropyle एंड। और यहाँ पर आपका जो है embryo, mature embryo, ठीक है। अब समझ आ गई। अब यहाँ पर देखो ये आपका सस्पेंसर सेल है, अब बीच में एम्ब्रियोनल एक्सिस है, ठीक है। अब ये वाला जो टिप है आपकी वो है रेडिकल, ये वाली टिप जो है आपकी वो है प्लूमल, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या है, जो अब यहाँ पर जो इन्होंने लाइन बोली है ना कि यहाँ पर क्या है कि आपका इपिकोटिल कौन सा पार्ट होगा और हाइपोकोटिल, तो ये वाला पार्ट आपका हाइपोकोटिल होगा और ये वाला पार्ट आपका इपिकोटिल होगा, ठीक है। तो यानी कि ऊपर वाला ये देगा हुआ ना कि above the level of cotyledons, तो वो कौन सा होगा, इपिकोटिल। और यहाँ पर क्या है, प्लूमल की formation, प्लूमल फर्दर क्या करते हैं, आगे आपने देखे होंगे ना ये शूट होते हैं, ये सारे शूट की formation कौन करता है, प्लूमल करते हैं, ठीक है। और नीचे जो रूट की formation होती है वो कौन करेगा, रेडिकल, ठीक है। तो जो पार्ट बिलो द कोटिलिडोन वो कौन सा होगा, हाइपोकोटिल, और जो जिससे क्या होती है रूट टिप की formation होती है, जिसको फ्यूचर रूट भी कहा जाता है। रूट टिप किससे कवर होता है, रूट कैप से, जिसको कैलिप्ट्रा बोला जाता है, ठीक है। तो ये कंप्लीट हो गया आपका कि डाइकोट के structure कैसे होती है, डाइकोट embryo की, सॉरी, ठीक है, डाइकोट embryo की structure कैसे होती है, कैसे formation हो रही है डाइकोट के अंदर, डाइकोटिलिडोन्स प्लांट के अंदर embryo की, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि मोनोकोट्स प्लांट के अंदर embryo की formation कैसे होती है, ये लिटिल बिट ही थोड़ा सा ही चेंज है इनके अंदर। देखो इनके अंदर भी क्या होगा, जो Zygote है उसके अंदर फर्स्ट डिवीज़न होगी, तो ये क्या फॉर्म करेंगे, सस्पेंसर, वही बेसल सेल और टर्मिनल सेल, ठीक है, टू सेल formation. फिर उसके बाद इसी नीचे टर्मिनल सेल के अंदर फर्दर डिवीज़न होती है, जिससे कि वो क्या करते हैं, टू सेल की formation करते हैं, कौन कौन सा, मिडल सेल और टर्मिनल सेल, ठीक है। फिर उनके बाद फिर से इनके अंदर डिवीज़न देखने को मिलेगी आपको, ये सस्पेंसर सेल है, फिर फर्दर डिवीज़न होगी तो ये प्लूमल और कोटिलिडोन की formation हो जाएगी, ठीक है। और फिर फर्दर जो प्लूमल है उसको एक यहाँ पर यानी कि एक डिप्रेशन के अंदर डाल देते हैं, एक यानी कोटिलिडोन पुश कर देते हैं एक पॉइंट पर, और यहाँ पर कोटिलिडोन की formation हो जाती है। ये जो नीचे वाला सेल होता है सस्पेंसर का, वो रेडिकल की formation कर देता है, ठीक है। ये कोटिलिडोन की formation होगी और ये प्लूमल, और यहाँ पर ये सस्पेंसर से अटैच है ही, ऐसे जो है इसकी formation हो जाती है। देखो अब समझ आ जाएगा आप जैसे जैसे पढ़ोगे। सबसे पहले क्या होगा कि यहाँ पर जूगोट जो सॉरी Zygote और oospore जो होंगे इलोंगेट करेंगे। यहाँ पर आपका Zygote है, ठीक है, इलोंगेट किया ट्रांसवर्सली यानी कि डिवाइड हुआ बेसल सेल और टर्मिनल सेल के अंदर। फिर फर्दर यहाँ पर क्या है कि डिवीज़न होएगी इसके अंदर, यानी कि टर्मिनल सेल के अंदर ये बेसल सेल है, इसके अंदर फर्दर डिवीज़न हुई, ठीक है। तो ये क्या प्रोड्यूस करता है, मिडल सेल और एक और जो आपका टर्मिनल सेल। फिर फर्दर टर्मिनल सेल के अंदर, और ये जो ये सस्पेंसर सेल है ना आपका, ठीक है, इसका जो ऊपर वाला, इसको वेजिटेटिव सेल बोलेंगे हम, इसके जो ऊपर वाला सेल होगा फर्दर वो भी स्वोल करेगा और वो किसकी तरह, होस्टेरियन की तरह काम करेगा, ठीक है। और इसका जो नीचे वाला सेल होगा इसी सस्पेंसर का, वो क्या करेगा, हाइपोफाइसिस की formation, जिससे कि रेडिकल और रूट टिप की formation होगी, ठीक है। अभी वही सब पढ़ेंगे। देखो बेसल सेल जो है टुवर्ड्स द Micropyle एंड, वो स्वोल हो जाएगा और क्या करेगा, एक वेसिकुलर सस्पेंसर सेल की formation करेगा। उसका फंक्शन किसकी तरह, होस्टोरियम की तरह होता है। फिर जो टर्मिनल सेल है फर्दर डिवाइड करेगा और दो सेल्स को प्रोड्यूस कर देगा, ठीक है। जो उसका टॉप सेल होता है उसके अंदर बहुत सारे डिवीजन होने के बाद यहाँ पर आएगा प्लूमल और सिंगल कोटिलिडोन की वो formation कर देगा। कोटिलिडोन को यहाँ पर स्क्यूटिलम कहा जाता है।
जो ग्रो करता रहता है और फिर इस प्लूमल को एक साइड पर पुश कर देता है। दिखाया ना आपको एक छोटे से डिप्रेशन के अंदर जो है वो प्लूमल एग्जिस्ट करते हैं। उसके बाद मिडल सेल के अंदर फर्दर डिवीज़न होगी जो हाइपोकोटिल और रेडिकल की formation करेगी। देखो यहाँ पर सबसे पहले क्या हुआ, ये है आपका Zygote, इसके अंदर एक डिवीज़न हुई, यहाँ पर बेसल और टर्मिनल सेल formation हो गया। टर्मिनल सेल के अंदर फर्दर फिर जो डिवीज़न हुई तो ये क्या फॉर्म हो गए, मिडल सेल और एक टर्मिनल सेल, ठीक है। ये आपको देखने को मिल रहा है फर्दर डिवीज़न होने के बाद। उसके बाद यहाँ का जो इसका ऊपर वाला सेल है जो किसकी तरह काम कर रहा है, होस्टेरियन की तरह, ठीक है। और उस इसी सस्पेंसर के यहाँ पर ये जो मिडल सेल फॉर्म हुआ है, ये जो मिडल सेल है, ठीक है, ये मिडल सेल फर्दर फॉर्म करेगा रेडिकल और रूट टिप की formation करेगा, ठीक है। और नीचे वाला जो सेल है ये टर्मिनल सेल, इनके अंदर फर्दर formation हो रही है, ये क्या बना रहे हैं, प्लूमल और कोटिलिडोन की formation कर रहे हैं, ठीक है, प्लूमल और कोटिलिडोन। फिर जो कोटिलिडोन है वो प्लूमल को एक एंड पर पुश कर देगा, कर दिया, ठीक है, और रेडिकल की formation कर दिया मिडल सेल ने, ठीक है, और यहाँ सस्पेंसर है। ऐसे करके जो है आपको पूरी formation देखने को मिल रही है। ये देखो कंप्लीट जो है formation यहाँ पर, ठीक है। तो अब आपका नेक्स्ट क्या है यहाँ पर कि जो कोटिलिडोन है उसको स्क्यूटेलम कहा जाता है, जो ग्रो करता है रैपिडली और पुश कर देता है प्लूमल को एक साइड पर। प्लूमल जो है comes to lie in a depression, और जो मिडल सेल होता है उसके अंदर बहुत सारी डिवीज़न होने के बाद वो हाइपोकोटिल और रेडिकल की formation करता है। It also adds a few cell to suspensor, और इस सस्पेंसर के अंदर कुछ सेल्स को ऐड कर देता है। और कुछ यानी कि सीरियल्स के अंदर अगर आप देखते हो तो प्लूमल और रेडिकल को कवर किया जाता है शेथ से, ठीक है। तो अब जो आपकी ये प्लूमल है, ठीक है, एक सेकेंड, अगर आपकी मान लो ये आपका क्या है, ये प्लूमल है, तो प्लूमल को जो कवरिंग होती है उसको क्या बोला जाता है यहाँ पर, कोलियोप्टाइल, ठीक है, कवर कर दिया जाता है जिसको कोलियोप्टाइल कहा जाता है। और जो यहाँ पर रेडिकल होती है उसके ऊपर जो कवरिंग होती है उसको कोलियोरिजा कहा जाता है, ठीक है। ये देखो आपका कंप्लीट structure के नीचे जो आपकी रेडिकल है उसको कवर कर दिया कोलियोरिजा से, उसके अंदर रेडिकल रूट कैप, उसके बाद की जो कवरिंग है कोलियोरिजा कहा गया जिसको, देखो आप, ठीक है, ये जो है कवरिंग को कोलियोरिजा कहा गया, रूट कैप रूट रेडिकल की कवरिंग को। और इधर से जो आपके ये प्लूमल होते हैं शूट अपेक्स की formation करते हैं, ठीक है, तो इसकी कवरिंग को क्या कहा गया यहाँ पर, कोलियोप्टाइल कहा गया है, ठीक है। ये सारा डायग्राम आपका कंप्लीट हो गया, यानी कि अब आपकी जो formation है वो कंप्लीट हो गई है। किस किस की, embryo की formation हो गई, endosperm की formation हो गई। अब आपके नेक्स्ट वीडियो के अंदर, नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे हम, कि Fruit की formation कैसे होती है और Seed की formation कैसे होती है, ठीक है। और पार्थिनोकार्पी और एक दो टर्म्स हो रहे हैं आपके, वो लास्ट क्लास में कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। जो आज का आपका टॉपिक था वो इतना ही था, मैंने आपको करवा दिया कि endosperm की formation कैसे होती है, embryo की formation कैसे होती है, ठीक है। तो वो मैंने मोनोकोट के, कोट के केसेस में भी करवा दी और डाइकोट के केस में भी करवा दी। आपको कोई डाउट हो इसके बाद भी तो आप पूछ सकते हो। Thank you.